हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों वैसे तो chess 24 legends of chess tournament जो Online चल रही है वो आनंद जी के लिए कुछ इतनी अच्छी नहीं जा रही है, बट कल उन्होंने Ian Nepo को ब्लैक पीसेस के साथ एक बढ़िया सी मात दी जिसमें क्वीन सेक्रीफाइस इन्वॉल्व था। तो आज जो है हम वो गेम देखने वाले हैं जिसमें Ian Nepo ने गेम की शुरुआत ई फोर से की एंड now Anand ji ने रिप्लाई दिया C five Sicilian defence, now knight F three, now E six, knight C three, knight to C six, D four, C captures on d4 and knight captures on d4. So now queen to c7. So ये है Taimanov variation of Sicilian defense जहाँ पे ए थ्री खेला गया, जबकि उसी पोजीशन में जो है bishop E three I guess जो है वो मेन लाइन है, अगर मैं मिस नहीं कर रहा हूँ तो। जस्ट सेकंड मुझे चेक करने दीजिए। या बिशप ई थ्री जो है वो यहाँ पे मेन लाइन है, बट एनीवेज गेम में जो है वो एक्चुअली Ian Nepo ने ए थ्री खेला, now Anand ji ने खेला A six and now bishop E three, knight to F six and now queen to F three, B five. और इस पोजीशन में दोस्तों knight captures on C six जो है वो यूजुअली खेला जाता है, बट गेम में क्या हुआ कि ई फाइव Ian Nepo ने खेला, जो कि इस गेम की नोवेल्टी है। सो यहाँ पे आप क्या खेल सकते हो, वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए। रेडी दोस्तों, यहाँ पे देखिए first of all E five pawn को कैप्चर नहीं किया जा सकता, ना नाइट से ना जो है ना ही ना क्वीन से, क्योंकि क्वीन से आप कैप्चर करते हो then knight capture C six, pawn capture C six, queen capture C six winning है। और ऑफकोर्स अगर आप नाइट से कैप्चर करते हो तो रुक जा रहा है और बाद में कोई बिशप बी सेवन जैसी मूव नहीं है। पॉइंट ये है कि उधर बिशप जो है वो पिन रहता है। सो ई फाइव नॉवेल्टी के बाद आनंद जी ने एक्चुअली खेला knight captures on D four और इस पोजीशन में आप जो है क्वीन कैप्चर्स ऑन एट के लिए नहीं जा सकते हो, क्योंकि आनंद जी यहाँ पे खेल सकते हैं knight captures on C two check and after king D two. Again video को पॉज कीजिए और सोचिए कि ब्लैक को क्या खेलना चाहिए, क्या ब्लैक को रुक कैप्चर करना चाहिए या ये बिशप। सो दोस्तों ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लाइन है एक्चुअली। यहाँ पे रुक को कैप्चर करना जो है इतना अच्छा नहीं है। फॉर एग्जांपल आप रुक कैप्चर करने के लिए जाते हो then E captures on F six and after G captures on F six से bishop captures on B five. Point ही है कि एक पॉन तो जो है आपको मिल रहा है क्योंकि नाइट उधर जो है अंडर अटैक है, but now knight to B three and after king C two से A captures B five, king captures on B three and now से आप खेलते हो queen to B seven, but then queen captures B seven, bishop captures on B seven और ये पोजीशन जो है वो इक्वल हो जाएगी। बट यहाँ पे क्वीन कैप्चर्स ऑन एट के बाद knight capture C two and king D two के बाद हम एक्चुअली खेल सकते हैं नाइट कैप्चर्स ऑन ई थ्री, जो कि ब्लैक के लिए अच्छा है। ऑल दो ब्लैक यहाँ पे जो है एक्शन डाउन रहेगा बट उसकी पोजीशन जो है काफ़ी बढ़िया रहेगी। F captures on E three के बाद अब knight to G four. So point क्या है दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए ये पॉन जो है वो सेंटर का पॉन वो जा रहा है, वाइट का किंग वीक रहेगा, जबकि ब्लैक जो है बिशप मूव करके कैसल करेगा और ब्लैक के पास जो है जो बिशप पेयर है उसकी वजह से वाइट का किंग जो सेंटर में है तो काफ़ी बढ़िया अटैक मिलने का यहाँ पे चांस है। सो ये पोजीशन ब्लैक के लिए अच्छी हो जाती, इसीलिए knight captures on D four के बाद वाइट जो है वो एक्चुअली क्वीन कैप्चर्स रुक नहीं खेल सकता है। गेम में bishop captures on D four Ian Nepo ने खेला and now bishop to B seven, queen पे अटैक है, queen G three and now knight to D five.
और यहाँ पे दोस्तों बिशप डी थ्री जो है वो इंजन बता रहा है कि इक्वल लाइन है, बट नाइट डी फाइव के बाद एक्चुअली Ian Nepo ने रिस्क लिया, उन्होंने खेला नाइट ई फोर और वो आनंद जी को जो है इन्विटेशन दे रहे हैं कि आप queen captures on C two खेलो। और उसके बाद वो क्या करना चाहते हैं दोस्तों कि बिशप टू डी थ्री खेलना चाहते हैं एंड then castling shot के बाद आप देखा जाए तो वाइट के पीसेस जो है वो काफ़ी एक्टिव है, इवन ज़्यादा सेंट्रलाइज है। सो बट आनंद जी ने जो है चैलेंज को एक्सेप्ट किया, queen captures on C two and now bishop to D three. और इस पोजीशन में नॉर्मली हम क्या करते हैं दोस्तों कि क्वीन को जो है पीछे ले जाते हैं, बट ये मूव जो है वो एक्चुअली मिस्टेक है। अगर आप क्वीन सी सेवन के लिए जाते हो then white जो है कैसल करेगा और उसके बाद नाइट डी सिक्स खेल सकता है या फिर directly even knight D six जो है वो यहाँ पे डेंजरस है। सो आनंद जी ने खेला queen to A four. So ये मूव जो है वो आनंद जी को टेम्पो दिलाती है। टेम्पो मीन्स आप जो है ओपोनेंट के पीसीस पे अटैक करो या फिर कुछ ऐसी थ्रेट रेज करो जिसकी वजह से ओपोनेंट अपना प्लान ना खेल पाए। सो देखिए यहाँ पे कैसल पॉसिबल नहीं है या फिर नाइट डी सिक्स भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नाइट डी सिक्स में simple bishop capture D six और अगर आप कौन से कैप्चर करते हो तो queen captures on D four और वहाँ पे विन है। सो पहले बिशप को सेव करना जो है वो ज़रूरी हो जाएगा। इन मीन टाइम आनंद जी को जो है एक मूव मिल सकती है जिसकी वजह से वो जो है गेम में सिंपली वहाँ पे अपनी पोजीशन इंप्रूव कर सकते हैं। क्वीन ए फोर के बाद actually bishop to C five जो है वो रिकमेंड किया गया है, बट उस केस में queen to F five check ये काफ़ी बढ़िया मूव है। अदरवाइज़ क्या होता है कि जो है आप बिशप कैप्चर्स बिशप खेलते हो then night captures and दोनों पे जो है वो अटैक बन जाता है। बट शायद ये जो है ट्रांसपोजिशन हो सकता है क्योंकि दोनों पे जब अटैक बनेगा तब भी हम जो है क्वीन एफ आई चेक दे सकते हैं। But anyways queen F five check पहले and after king F one अब जो है हम बिशप कैप्चर सी फाइव खेल सकते हैं and after knight captures on C five bishop to C six. और यहाँ पे अगर वाइट जो है क्वीन कैप्चर्स जी सेवन खेलेगा but then long castle. So दोस्तों पॉइंट क्या है, पॉइंट इज़ वेरी सिंपल कि हमारा जो है कैसल हो चुका है, हमारा किंग काफ़ी सेफ है, जबकि अब वाइट का ये रुक किस तरह से गेम में आएगा वो पता नहीं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो है वो एक्चुअली ब्लैक की पोजीशन काफ़ी अच्छी मानी जाती है। और उसी तरह से जो है bishop to D three queen A four के बाद नाइट डी सिक्स जो है ज़रा भी अच्छा नहीं है, तो, तो मैंने बोल दिया आपको क्योंकि उसमें जो है bishop captures on D six. अब गेम में चलते हैं जहाँ पे क्वीन टू ए फोर के बाद एक्चुअली नेपो ने बी फोर खेला और ये गेम की जो है वो मिस्टेक थी। उसके बाद कभी Ian Nepo को जो है वापस गेम में आने का चांस ही नहीं मिला। यहाँ पे आनंद जी ने खेला बिशप कैप्चर्स बी फोर और दोस्तों ये टेम्पररी सेक्रीफाइस है क्योंकि pawn captures on B four के बाद queen captures on B four और ये बिशप मिलने ही वाला है क्योंकि सी थ्री स्क्वायर जो है वो कवर है। यहाँ पे bishop to C three actually Ian Nepo ने खेला है, now knight captures on C three. So अब अगर जो है आप इवन एक्सचेंज करने के लिए जाते हो देन सिंपल क्वीन कैप्चर्स और उसके बाद जो है हम कैसलिंग शॉट कर सकते हैं क्योंकि ऑफकोर्स वाइट जो है वहाँ पे क्वीन टू ई टू खेलेगा, सो उसका रुक नहीं जाने वाला है। बट कैसलिंग के बाद वहाँ पे पोजीशन जो है वो जस्ट वाइट के लिए आ, जो है काफ़ी काफ़ी बुरी है क्योंकि उसका किंग जो है वो बीच में है एंड दूसरी ओर ब्लैक को जो है किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं है। बट एनीवेज गेम में चलते हैं जहाँ पे knight captures on C three के बाद Ian Nepo ने knight to D six intermediate check दिया and now king to F eight.
सो, यहाँ पे अब आनंद जी जो है वो नाइट टू ई फोर खेल के क्वीन को विन करना चाहते हैं। इस पोजीशन में Ian Nepo ने कैसलिंग खेला। इनकेस दोस्तों आप जो है वो नाइट कैप्चर्स बी सेवन खेलते हो then knight to E four में क्वीन जा रही है, but anyways castling short and now bishop to C six. काफ़ी बढ़िया मूव, आपने बिशप को सेव भी किया और साथ साथ किया किया कि सी फाइल को फिजिकली ब्लॉक कर दिया। अब क्या इस पोजीशन में दोस्तों है क्या वाइट के पास कि वाइट के दोनों रुक जो है काम कर सकते हैं, जबकि आनंद जी का ये स्पेशली रुक ऑन एच एट जो है वो इतनी जल्दी गेम में नहीं आ सकता। सो इसी वजह से अगर आप जो है पोजीशन में कोई भी फाइल ओपन ना करो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके पास जो है यहाँ पे दो पास पॉन तो है ही, जिसकी वजह से गेम जो है वो जस्ट ब्लैक के लिए विन हो सकती है। दूसरी ओर ये नाइट है फिलहाल के लिए, जिसकी वजह से आप जो है बी फाइल पे कोई इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं बन सकता और ना ही वाइट का रुक जो है वो डी फाइल से एक्टिवेट हो सकता है। रुक ए टू सी वन यहाँ पे Ian Nepo ने खेला एंड now F five. और इस पोजीशन में प्रॉब्लम ये है Ian Nepo के लिए कि वो एन पासन के लिए नहीं जा सकते, क्योंकि जी कैप्चर्स ऑन एफ सिक्स के बाद जो रुक गेम में नहीं आने वाला था वो रुक जो है वाया जी एट से गेम में आ जाता। उतना ही नहीं, ये बिशप और ये रुक दोनों मिलकर जो है वो वाइट के किंग पे काफ़ी प्रेशर भी बना सकते थे। बट गेम में चलते जहाँ पे एफ फाइव के बाद एक्चुअली Ian Nepo ने जो है क्वीन टू जी फाइव खेला। बट अब ये जो है थोड़ी सी मिस्टेक है जिसको आनंद जी ने जो है वो कैपिटलाइज किया। उन्होंने खेला queen to D four, so pawn and bishop दोनों पे अटैक है and now rook F two E one यहाँ पे Ian Nepo ने खेल दिया है। क्योंकि दोस्तों वहाँ पे क्या हो रहा है कि से आप जो है बिशप मूव करते हो कहीं और, for example queen D four के बाद पहले तो बिशप कहाँ मूव करोगे, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि बिशप बी वन या बिशप सी टू में नाइट ई टू में जो है एक्सचेंज चला जाता है। और इतना ही नहीं, बाद में यहाँ पे जो है ये पॉन भी जो है जा रहा है। उस अगर एक बार ई फाइव पॉन चला गया तो उसके बाद आराम से जो है क्वीन डिफेंस में आ सकती है और वो वाइट का जो है अटैक को इतना अच्छा है नहीं उसके बाद, राइट। सो इसीलिए यहाँ पे जो है बिशप का सेक्रीफाइस एक्चुअली Ian Nepo ने दिया। उन्होंने खेला rook F two E one and now queen captures on D three and now queen to H five, so checkmate की थ्रेट है, so G six and now queen to G five, so threat है क्वीन टू एफ सिक्स और उसके बाद जो है क्वीन एफ सेवन की। और दोस्तों यहाँ पे एक्यूरेट डिफेंस जो है काफ़ी ज़रूरी है और जहाँ तक मैं मानता हूँ यहाँ पे ओनली मूव है आनंद जी के पास king to G eight game को सेव करने के लिए। पॉइंट यह है कि आप एफ एट के लिए जगह बना रहे हो ताकि रुक एफ एट जो है वो खेला जा सके। और इस केस में अगर आप क्वीन जो है उसको एफ सिक्स पे ले जाते हो then rook to F eight जो है टेम्पो आता है जिसमें आपको वापस से क्वीन ई सेवन मूव करना पड़ेगा और आनंद जी को एक मूव मिल सकती है। सो इसलिए पहले जो है क्वीन ई सेवन, सो अभी जो है थ्रेट है and now rook F eight, यहाँ पे नाइट टू ई एट खेला गया। सो अब थ्रेट है दोस्तों queen to G seven checkmate की and now rook F seven and now knight to F six check, king to G seven. और दोस्तों यहाँ पे कैलकुलेशन जो है वो काफ़ी प्रिसाइज किया है आनंद जी ने। उन्होंने जो है अपने इस रुक का भी जो है सेक्रीफाइस दिया है, बट वहाँ पे उन्होंने काफ़ी कैलकुलेट कर लिया है कि वो जो है विन हो रहे हैं। नाइट टू एच फाइव चेक और इस पोजीशन में से आप जो है कैप्चर करते हो नाइट को, then perpetual mate game draw हो जाती कुछ इस तरह से। सो, इसीलिए नाइट एच फाइव के बाद किंग टू जो है एच सिक्स खेलना force, and now queen captures on F seven and now king captures on H five. So exchange sacrifice था, बट यहाँ पे आनंद जी को जो है वापस नाइट ई टू में वो मिल ही रहा है। इस पोजीशन में रुक टू ई थ्री खेला गया। अगर आप जो है king captures on H five के बाद से आप जो है क्वीन टू जी सेवन के लिए जाते हो, then Anand ji यहाँ पे खेल सकते हैं knight to E two check and after से rook captures E two, queen captures E two and queen captures on H eight. White के पास जो है वो एक्सचेंज है, बट ये एक्सचेंज जो है इतना कुछ खास नहीं है क्योंकि हम यहाँ पे खेल सकते हैं एच सिक्स और ब्लैक के पास इतने सारे पोन हैं कि ब्लैक जो है यहाँ पे आराम से विन हो जाएगा, राइट। बट एनीवे इस गेम में चलते हैं जहाँ पे king captures on H five के बाद रुक टू ई थ्री Ian Nepo ने खेला और ये जो है शायद लास्ट मिस्टेक थी क्योंकि यहाँ पे अब आया knight to E two check and now king to F one game में खेला गया and now bishop captures on G two. और ये शायद मूव जो है वो माइट भी Ian Nepo ने मिस की होगी, या फिर जो है उन्होंने ये सोचा है कि अगर ये नहीं खेलते तो फिर गेम में कुछ बचा ही नहीं है, सो वो जो है यहाँ पे थोड़ा रिस्क लेके खेलना चाहते हैं। आनंद जी अगर कोई मिस्टेक करता है तो उनको कैपिटलाइज करना चाहते हैं। बट दोस्तों बिशप कैप्चर जी टू काफ़ी इंपॉर्टेंट मूव है। ये इंपॉर्टेंट मूव इसलिए है क्योंकि king captures on G two में क्या होगा कि simply queen to D five check और अब आप जो है जो चाहे वो खेल सकते हो, बट नेक्स्ट मूव में हम जो है नाइट कैप्चर्स ऑन रुक जो है मार सकते हैं। सो, इसलिए ये पोजीशन भी जो है ब्लैक के लिए विनिंग थी। So bishop capture G two काफ़ी important move and now king E one और यहाँ पे आनंद जी ने जो है दोनों रुक लिए अपनी क्वीन देकर, knight captures on C one and after rook captures on D three, knight captures on D three check. और अब क्या हो रहा है दोस्तों कि ये जो है ओके पोन तो जा ही रहा है और साथ साथ ये रुक जब भी सी एट पे आ जाएगा वहाँ पे गेम फिनिश हो जाएगी। डेफिनेटली तीन पीस जो है वो क्वीन के सामने काफ़ी बढ़िया है और पोन देखे तो काफ़ी है आनंद जी के पास। So king to D two actually Ian Nepo ने खेला and now knight captures on E five, queen पे अटैक है and now queen to G seven game में खेला गया। सो जो है नाइट एंड रुक दोनों पे अटैक है, बट अब आनंद जी जो है विद चेक अपनी नाइट मूव कर सकते हैं जिसकी वजह से जो है बाद में रुक जो है वो भी निकल सकता है। So knight to F three check and now king to E three and now rook to C eight. और रुक सी एट आते ही दोस्तों गेम में जो है अब कुछ बचा नहीं है वाइट के लिए, यहाँ पे कुछ ज़्यादा और मूव हुई और थोड़ी ही देर में जो है एक्चुअली रेजिग्नेशन आ गया। Now queen captures on H seven check and king to G five Anand ji ने खेला and now queen to E seven check, king to G four and now H three check and now bishop captures on H three and now queen to just D six. So यहाँ पे थ्रेट है okay queen to ji three की, बट गेम में जो है पहले आनंद जी की मूव थी। So rook to C three check and after king to E two, यहाँ पे एक बढ़िया सी मूव आई uh, जिसके बाद जो है वो एक मूव के बाद रेजिग्नेशन आ गया। वो मूव थी दोस्तों bishop to F one. So bishop F one move इसलिए क्योंकि यहाँ पे किंग जो है वो नाइट को प्रोटेक्ट कर रहा है और इस तरह का जो है कुछ चेकमेटिंग आइडियाज़ पॉसिबल है दोनों स्क्वायर पे। सो इस पोजीशन में king captures on F one actually Ian Nepo ने खेला, कुछ दूसरी मूव ही नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे और आप क्या खेलोगे, से आप जो है किंग टू डी वन के लिए जाते हो, बट then रुक चेक और वहाँ पे गेम जो है फिनिश हो रही है। मुझे पता नहीं अगर वहाँ पे कुछ चेकमेट हो रही है, बट इतना तो दिख ही रहा है कि ओके रुक का चेक क्वीन जा रही है, दो माइनर पीस ढेर सारे pawn, so black definitely win है। So bishop to F one के बाद किंग कैप्चर्स एफ वन और जैसे ही आनंद जी ने रुक टू सी वन खेला इस पोजीशन में एक्चुअली Ian Nepo ने रेजिग्नेशन दे दिया। पॉइंट ये है दोस्तों कि किंग टू जी टू में जो है चेकमेट हो रही है और किंग टू ई टू में जो है वो क्वीन जा रही है मुफ्त में। Rook E one check, king D three and now rook to D one check, king कहीं पे भी मूव करो and then rook captures on D six. So दोस्तों, कैसी लगी आपको Viswanathan Anand जी की ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।